ऐसी खबरें आ रही थी कि Asim रियाज नजर आएंगे सलमान खान के छोटे भाई बनकर। किस मूवी में वो भी बता देते हैं। तो यहाँ पर kabhi eid kabhi diwali नाम की इस मूवी का जो है प्रोजेक्ट डिसाइड हो रहा था कि इसमें Asim रियाज नजर आएंगे सलमान खान के छोटे भाई का कैरेक्टर प्ले करते हुए। लेकिन यहाँ पर एक बड़ा ट्विस्ट आ गया है जब Asim रियाज ने खुद बताया कि इस प्रोजेक्ट का क्या है पूरा सिनेरियो, क्या ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ रहा है, शूट हो रहा है, नहीं हो रहा है, क्या है इस प्रोजेक्ट की पूरी डिटेल बता देते हैं आपको इस वीडियो में। Hello, this is Lisa Gangwani. यहाँ पर देखिए Asim रियाज से जब पूछा गया कि ऐसी खबरें थी कि आप सलमान खान के साथ kabhi eid kabhi diwali में नजर आने वाले हैं, तो ऐसे में क्या आप आने वाले हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर नजर, क्या है पूरा स्टोरी? तो यहाँ पर Asim रियाज बताते हुए नजर आते हैं कि भाई अभी देखिए लॉकडाउन के पहले तो जब मैं घर से बाहर आया था तब चीज़ें बहुत स्मूथ थी, क्योंकि इनका सीज़न यानी कि सीज़न 14 फेब में ही ख़त्म हुआ था। तब जब वो लॉकडाउन से बाहर, वो घर से बाहर आए थे, ऐसे में चीज़ें स्मूथ थी, सब कुछ सही जा रहा था, सब कुछ डिसाइडेड था। लेकिन अचानक से फिर लॉकडाउन लग गया, जिसके बाद कुछ भी एकदम सेटल्ड नहीं है। ये प्रोजेक्ट लाइंड अप है या नहीं है, ये प्रोजेक्ट शूट होने वाला है या नहीं है, ये हमको नहीं पता है, क्योंकि हमारी टीम ने यानी कि Asim की टीम ने कोशिश की होगी सलमान खान की टीम से कांटेक्ट करने की, लेकिन अभी तक कुछ भी सेटल नहीं हो पा रहा है। ऐसे में Asim रियाज इस पर कुछ भी कमेंट नहीं कर पाए कि क्या ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ने वाला है, फ्लोर्स पे जाने वाला है या नहीं। यहाँ पर हम आपको बता दें कि Asim से ये भी पूछा गया था कि क्या वो हिमांशी के साथ किसी पंजाबी प्रोजेक्ट में नजर आने वाले हैं, जिस पर Asim ने कहा कि अभी तक कुछ भी फाइनल नहीं है, जैसे ही कोई भी प्रोजेक्ट फाइनल होता है मैं सबसे पहले आकर आप सभी को बताऊंगा। तो भाई हम तो Asim के किसी भी प्रोजेक्ट का वेट कर रहे हैं, किसी नई मूवी का वेट कर रहे हैं। और म्यूजिक वीडियोस में तो खैर वो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। खुद वो मानते हैं कि वहम उनके लिए एक बहुत स्पेशल प्रोजेक्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं वहम ने उनकी एक्टिंग स्किल्स को निखारा है। तो क्या कहना चाहेंगे Asim रियाज के बारे में, और क्या आप जल्दी से उन्हें मूवी में देखना चाहते हैं तो जल्दी लिखकर बताइए ना हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही में चैनल देखते रहिए, क्योंकि ऐसी खबरें एक्सक्लूसिवली हमेशा हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।